Q5 자, 25 विध्यार्तियों की 1 कच्छा A में 20 विध्यार्ती 60% अंग लेकर पास हुए और 30 विध्यार्तियों की 1 कच्छा B में 24 विध्यार्ती 60% अंग लेकर पास हुए किस कच्छा में बिध्यारतियों का अधिक भाग 60% अंग लेकर पास हुआ कुश्चन में हमें दो कच्छा इन दी गई हैं कच्छा A और कच्छा B कच्छा A में कुल 25 बिध्यारती है कुल बिध्यारती कच्छा A में है 25 और कच्छा B में कुल 30 बिध्यारती है और कच्छा A में 25 में से कितने विध्यारती पास हुए तो question में हमें दिया है कच्छा A में 25 में से 20 विध्यारती पास हुए और कच्छा B में 30 विध्यारतीयों में से 24 विध्यारती पास हुए तो हमें बताना है किस कच्छा में बिध्यारतियों का अधिक भाग 60% अंग लेकर पास हुआ यह जो पास बिध्यारती हैं यह 60% अंग लेकर पास हुए है सबसे पहले हम कच्छा A में निकालेंगे कि संपूर्ण विध्यारतियों का कितना भाग 60% अंक लेकर पास हुआ इसके लिए हम भिन बनाएंगे भिन बनाने के लिए हमने बटे कच्छ लगाया अंस बनेगा यहां हर बनेगा यहां हर में हम रखेंगे संपूर्ण संख्या और अंस में हम रखेंगे वो संख्या जिसका मान याद करना है तो कच्छा A में कुल 25 विध्यारती हैं तो हम हर में रखेंगे 25 जिसमें से पास कितने हुए पास 20 विध्यारती हुए तो हम उपर रख देंगे अंस में 20 यहां से निकला 5 से से कार देंगे 4 बार और 5 से से कार देंगे 5 बार भिन बनी 4 बटे 5 कच्छा A में 4 बटे 5 भाग बिध्यारती 60% अंग लेकर पास हुए ऐसे ही हम कच्छा B में बनाएंगे कच्छा B में कितना भाग बिध्यार्थियों का कितना भाग 70% अंग लेकर पास हुगा सबसे पहले हम भिन बनाएंगे भिन बनाने के लिए हमने पटे कचल लगाया और हर में रखेंगे हम संपूर संख्या तो कच्छा B में संपूर 30 बिध्यार्थी है हमने हर में रखा 30 और अंस में हम रखेंगे वह संख्या जिसका मान ग्याद करना है मतलब 24 24 जो है हम बताना है कि 24 कितना भाग है 30 का तो उपर हम रख देंगे अंस में 24 इसे अब कार देंगे हम तो यह 5 छे से कटेगा 6 चो को 24 और 6 पंचे 30 यहां से हमें प्रात हुआ कच्छा A में बिध्यारतियों का 4 बटे 5 भाग 60 परसेंट अंग लेकर पास हुआ और कच्छा B में भी 4 बटे 5 भाग 60 परसेंट अंग लेकर पास हुआ कुश्यन में पूछा था कि किस कच्छा में बिध्यारतियों का अधिक भाग 60% अंक लेकर पास हुआ लेकिन दोनों कच्छाओं में यहां तो बरावर बरावर निकल आई तो यहां से किसी भी कच्छा में 60% अंक लेकर विध्यारतियों का भाग पास नहीं हुआ क्योंकि दोनों ही कच्छाओं में बिध्यादी बराबर बराबर संख्या में पास हुए है तो इस question का answer हो जाएगा किसी भी कच्छा में नहीं अगला question है आठ घंटा एक दिन की कौन सी भिन है इस question में हमें ग्याद करना है कि जो आठ घंटा है वह है एक दिन की कौन सी भिन है तो एक दिन में कुल कतरी घंटे होते, एक दिन में कुल 24 घंटे होते हैं, तो यहां से हमें कुश्चन में यही चीज ग्यानत करनी है, कि 24 घंटों में से जो 8 घंटा है, वह कितना भाग है, तो इसकी हमें भिन बतानी है कि भिन कैसे बनेगी, तो देखिए यहां पर, हम इसकी जबताना है कि 8 घंटा जो है कितना भाग है जिसे प्याद करना होता है उसे अंस में रखते हैं तो हम अंस में रख देंगे 8 अब इसे काट देंगे वह कर जाएगा 8-24 तीन बार तो यहां से हमें मिला कि 8 घंटा में 24 घंटा का एक प्याइओ भाग है तो इस question का answer हो जाएगा कि 8 घंटा एक दिन की कौन सी भिन है 8 घंटा जो है एक दिन की एक तिहाई भिन है अगला question है 3 बटे 5 के तुल वह भिन लखिए जिसका हर 30 है दिया है कि 3 बटे 5 इसके तुल वह भिन लखना है जिसका हर 30 है मतलब हमें हर में 30 चाहिए यहाँ पर हर में 5 लखा है इस 5 की जगहाई पर 30 क्यासे मिलेगा अगर हम अंज और हर में 6 का गुणा कर दें तो हर में 5, 6 का 30 हर में 30 बन जाएगा तो हमारी भिन बनेगी वो बनेगी 6, 18, अंज में आएगा 18 और हर में आ जाएगा 30 तो यहीं वो भिन है जिसका हर 30 है और जो कि 3 बटे 5 के तुल है अगला क्वेशन है हरीष एक घंटे में किसी पुस्तक का एक बटे 3 भाग पढ़ता है हुआ है दो सही एक बटे 5 घंटों में पुस्तक का कितना भाग पढ़ेगा क्वेश्चन में दिया है कि एक घंटे में एक घंटे में कितना भाग पड़ता है हमने लखा एक घंटे में किसी पुस्तक का एक बटे तीन भाग पड़ता है तो हमें बताना है कि वह दो सही एक बटे पांच घंटों में पुस्तक का कितना भाग पढ़ेगा, चूंकि एक घंटे में एक बटे तीन भाग पढ़ता है, इसलिए दो सही एक बटे पांच घंटों में, पहले हम इसे सही भेन बना लेंगे, इस तरीके से, पांच दूनी दस और एक ग्यारा बटे पांच घंटों में, ग्यारा बटे पांच घंटों में कितना भाग पढ़ेगा, यहां से हम कर देंगे, एक बटे तीन गुणा, ग्यारा बटे पांच, ग्यारा ये कम ग्यारा और पांच तिया पंदरा, यहां से हमें मिल गया ग्यारा बटे पंदरा, एक घंटे में किसी पुस्तक का एक बटे ती पढ़ता है यहाँ से हमें मिला कि 2 सही एक बटे 5 घंटों में वह उसी पुस्टक का 11 बटे 15 भाग पढ़ेगा तो इस खुश्चन का यही आंसर हो जाएगा 11 बटे 15 अगला क्यूश्चन है एक धन का एक बटे 3 भाग उसके एक बटे 4 भाग से 12 अधिक है धन का 3 बटे 4 भाग ग्यात करो मान लिया हमने कि वो धन X है वो धन X है जिसका एक बटे तीन भाग तो हमने इसका एक बटे तीन भाग कर दिया उसके एक बटे चार भाग से बारा अधिक है उसका हमने एक बटे चार भाग लिया X का ही एक बटे चार भाग तो ये वाला एक बटे तीन भाग उस ध इस तंख्या से 12 बड़ी है, अगर हम इनका अंतल ले ले लें तो यह बरावर 12 के बरावर हो जाएगा, यहां से हमें मिला X बटे 3 माइनस X बटे 4 बरावर 12, अब इसे हम हल करेंगे और X का मान ग्यांद करेंगे, इनका LCM हुआ 12, 3 चो को 12 यह हो गए 4X माइनस 4 तिया 12, 3 का में गड़ा हो, हो जाएगा जी हो जाएगा 3X बरावर 12, 4X मानिस 3X मिलकर इसे हम घटा देंगे, तो हो जाएगा X बटे 12 बरावर 12, यहां से हमें मिल गया X का मान, X बरावर 12 गड़ा 12, यह हो जाएगा 144, यहां से हमें वो धन पता चल गया, कि वो जो धन है, वो 144 है, करना है तो हम 144 का ही तीन वटे चार भाग ले लेंगे अब देखिए इसे हमने चार से काटा चारतिया बारा और चार चार चंद 24 36 गुड़ा 3 जब 36 गुड़ा 3 करेंगे हम लेगा 108 यहां से हमारे कुष्चन का आंसर आ गया 108 जो कि इस कुष्चन में पूछा गया था अगला कुष्चन है 306 और 777 को देखिए तो देखिए यहां पर हम सबसे पहले 306 सबदों को अंकों में लिखेंगे तो 306 को हम ऐसे लिखेंगे और लिखा है 707 306 पिलस 77 इसको हम क्या लिखेंगे 7 और 17 के लिए 100 का भाग दिया हमने यह लख गया 757 306 पिलस 77 बस इसे आपस में जोड़ना है तो यह हो गया 306 पिलस दसमलब ऊपर दो अंक लेप साइड में खिसक जाएगा तो यहां से हमेलेगा 7 0 और यहां पर दसमलब दसमलब 0 7 इन्हें आपस में हम जोड़ना कर लिखेंगे तो यह हो जाएगा 306 दसमलब 0 7 यहीं इस कुश्चन का आंसर हो जाएगा अगला कुश्चन है 0 5 8 4 तथा 0 5 7 3 4 में से कौन सी संख्या बड़ी है दो संख्यां दी गई है 0 5 8 4 और 0 5 7 3 4 इन्हें में बताना है कि कौन सी संख्या बड़ी है तो कैसे गयाद करेंगे आप यहाँ पर दसमलब के बाद देखिए दसमलब यहाँ भी है यहाँ भी है दसमलब के बाद पहली संख्या 5 है दसमलब के बाद पहली संख्या 5 है अभी तुलना नहीं हुपा रही कि कौन सी संख्या बड़ी है या छोटी है दसमलब के बाद 5 5 के बाद 8 है लेकिन यहां पर 5 के बाद 7 है तो हमने पाया 5 के बाद यहां पर 7 है 5 के बाद 8 है जो भी पहली संख्या बड़ी मिलेगी वही संख्या हमारी बड़ी संख्या हो जाएगी यहां पर 5 के बाद 8 मिल गया यहां पर 5 के बाद 7 मिला 7 से बड़ी संख्या 8 होती है इसल का आंसर हो जाएगा दसम्लब पांच आठ चार बाड़ी संख्या है अगला क्वेश्चन है 9 मीटर 7 सेंटी मीटर को दसम्लब का प्रयोग करके मीटर में लिखे दिया है क्वेश्चन में 9 मीटर और 7 सेंटी मीटर को दसमलब का पिर्योग करके मीटर में लखना है तो इन्हें हम कैसे लिखेंगे देखिए 9 मीटर तो पहले से मीटर में है इसे हमने जियों को तो लखा हमने पिलस का चल लगा दिया अब 7 सेंटी मीटर को मीटर में बदलना है तो 100 सेंटी मीटर में एक मीटर होता है जब 100 सेंटी मीटर में एक मीटर होता है तो 7 सेंटी मीटर में कितने होंगे हम इसमें 7 साथ में 100 का भाग देंगे तो ये बन जाएगा मीटर में 7 सेंटी मीटर को मीटर में बनाने के लिए हमने 7 में 100 का भाग दे दिया अब ये मीटर में बन चुका है, यहां से हमने लखा 9 मीटर पिलस, अब देखिए, 7 बटे 100 है, तो दसमलब 2 अंक इस साइट खिसरे जाएगा, तो दसमलब जो हम लेगा, दसमलब 07, इसको हम मीटर में दखा, ये भी मीटर में है, ये दोनों संख्या है, अब मीटर में बन च देखिए, 9 दसमलब 07 मीटर ये इस कुश्चन का आंसर है,